हईलो फ्रेंड़, वेल disciplines to my YouTube channel दूस्तो आज यह वीडियो में आपको मेथी खाने के Hermesong Health Benefit के बारे में बताने जا रहे हूं वीडियो के लास्ट में मैं आपको मेथी खाने के सही तरीके की बारे में बताогína यह जानने के लिए आप मेरा वीडियो अंतिम दख देखते रहे हैं मेथी डाइटरी फाइबर का खजाना है इसमें कैल्शियम, पोटाशियम, कॉपर, जीन, सेलेनियम, मैगनेशियम, फॉलिक एसीड भरपूर मातरा में पाए जाते हैं यह आयन, प्रोटीन, थाइमीन, मेथी डाना अमरित के समान हैं यह इसने मौजुद अमीनियो एसीड हमारे बॉडी के इंसुन लेवल को मेंटेन रखने में काफी हल्पुल है अगर आप डाइबेटीज के रोगी है तो आपका बलड सुगर लेवल कुछी दिनों में कंट्रोल में आ जाएगा अगर आपको डाइबेटीज नहीं है तो आपको डाइबेटीज कभी नहीं होगी मेथी दना हमारे हाड यानि की दिल के लिए भी बहुत अच्छा होता है इसमें पोटाशियम काफी मातर में पाय जाता है जिसे हाई बलड प्रेशर कंट्रोल में रहता है ये केलस्ट्रोल लेवल को भी क पन की समस्या से जूज रहे हैं तो मेथी दाना आपके लिए बहुत फैदमन्द है मेथी दाना हमारे हेर के लिए हेर टॉनिक काम करता है इसमें लेसी टीन लामक तत्व होता है जो बालों के जड़ों को मजबूती और पोशन परदान करता है और नए बाल उगने में ये काफ काफी हल्फुल है मेथी दाना कंसरे मेथी दाना में फाइबर काफी मात्रा में होता है यह हमारे डायरेस्फ Falls कर ने में काफी हल्फुल है मेथी दाना नियमेश सेवन से हमें वादी बावा सीर की समस्या को भी दूर करता है और खूनी बावा सीर की शिकायत को ये कभी नहीं होने देता है अगर आप बावा सीर के रोगें तो आप इसका जरूर सेवन करें मेथी दाना में एंटी बैक्टेरियल और एंटी वाइरल प अंदर से क्लीन करता है, मेथी दाना का नेमिस सेवन स्तन के अकार को बढ़ाने में भी काफी लाब दायक है, मेथी का सेवन हमारे स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है, ये एंटी एजिंग का भी काम करता है, और तवजा समंधी रोग जैसे फोरे फुनसी आदी को भी आप मेथी दाना खाने के सही तरीके, आप मेथी दाना को चूरन बणा कर उसको रोटी-ढा 확 प्लाझा राच में भीगों के रख दीजे और सुबगा उसको चभा-चभा के खा लीजिक, इस तरह भी मेथी दाना को लीसक्ते हैं, तो दूस्तों आपको ये मेरा वीडियो कैस प्लीज प्लीज इसे लाइक करें इस तरह के और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आगे आप कोई भी वीडियो मिस ना करें आप मेरे वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड की भी जरूर शेयर कीजिए आप कमेंट करें दो हुआ है